दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Online Jankari यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता है कि 21 जून 2019 को एक तबरेज नामक युवक की झारखंड में मॉब लिंचिंग का शिकार बनाया गया और उसकी हत्या कर दी गई, जिसको लेकर के देश में अलग-अलग तरह की प्रक्रिया आ रही है, अलग-अलग तरह से लोग उसकी निंदा करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन इस सिलसिले में एक बड़े एक्टर और बॉलीवुड के सुपरस्टार Salman Khan का भी नाम जुड़ चुका है। दोस्तों, Salman Khan की तरफ से एक बहुत ही निंदनीय पोस्ट मॉब लिंचिंग के ऊपर डाली गई है, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, Salman Khan तबरेज आलम की मॉब लिंचिंग के ऊपर क्या कहते हैं और उन्होंने उस अपनी पोस्ट में क्या लिखा है, ये हम आपको आगे बताएंगे और उनकी पोस्ट भी दिखाएंगे। आप खुद देख करके समझ जाएंगे कि उन्होंने क्या कहा है। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, अगर आप तबरेज आलम की मॉब लिंचिंग पे अपनी आवाज़ उठानी चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि उसके खिलाफ हम आवाज़ उठाएं, तो इस वीडियो को लाइक करके अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। उसके बाद इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर करें। दोस्तों, Salman Khan ने अपने फेसबुक के ऊपर अपना जो उसका एक फेसबुक अकाउंट है उस पर एक पोस्ट डाली है। उसमें उन्होंने लिखा है दोस्तों कि अगर दिखाना है तो दिखाना है और बीट करना है, मारना है तो मेहनत करके अपना लेवल बढ़ा के मारो, वही nothing better than working hard. ये जो है Salman Khan की तरफ से यानी कि 3 से 4 लाइन का एक पोस्ट डाला गया है, जो कि बहुत कड़ी निंदा वाला पोस्ट है दोस्तों, क्योंकि जो Tabrez अंसारी है उसको कुछ लोगों ने अपनी मॉब का शिकार बनाया और उसकी लिंचिंग कर दी गई झारखंड में, जिसको लेकर के अलग-अलग यानी कि राज्यों से आवाज़ें उठ रही थी, यहाँ तक कि अब ग्लोबली इसके ऊपर आवाज़ उठनी शुरू हो गई है, जिसको लेकर के Salman Khan ने एक पोस्ट डाली है जो कि मैं आपको दिखा भी रहा हूँ। इस पोस्ट को आप देख सकते हैं, उन्होंने साफ-साफ लिखा है कि अगर दिखाना है तो बीट करना है, मारना है तो मेहनत करके अपना लेवल बढ़ा के मारो, nothing better than working hard. ये बहुत बड़ी बात Salman Khan ने कही है। उसके बाद अपना फोटो भी इसमें एक शेयर किया है। दोस्तों, ये बात यानी कि 4 लाइनों की तो ज़रूर है, लेकिन बहुत बड़ा मैसेज देती है। मैं Salman Khan का धन्यवाद देता हूं और उन शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने ऐसी पोस्ट डाली इसके ऊपर और आवाज़ उठाई। दोस्तों, इस पे आप भी कोई आवाज़ उठाना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें, क्योंकि आपकी एक आवाज़ हमारे देश की आवाज़ बनती है। तो चलिए आज के वीडियो में इतने हैं, इतना ही। मिलते हैं कुछ खास खबरों के साथ।